जी हाँ, मार्च में आ सकता है LIC का IPO, CCEA की बैठक में मिली हरी झंडी। हर IPO निवेशक को भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी के IPO का इंतजार है। ये इंतजार मार्च 2022 में खत्म हो सकता है। सूत्रों के मुताबिक पिछले हफ्ते हुई CCEA की बैठक में एलआईसी के IPO को हरी झंडी मिल गई है। रिपोर्ट की माने तो LIC का IPO मार्च 2022 तक आ सकता है। सीएनबीसी टीवी 18 को सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक पिछले हफ्ते की CCEA में IPO को मंजूरी मिल गई है। सरकार मार्च 2022 में LIC का IPO लॉन्च करने की तैयारी में है। मंत्रियों का पैनल LIC की प्राइसिंग तय करेगा। LIC में कितना हिस्सा बिकेगा ये भी पैनल ही तय करेगा। रिपोर्ट के मुताबिक इस IPO के वैल्यू और प्रोडक्ट रिस्ट्रक्चरिंग पर काम चल रहा है। LIC के IPO को भारत के कॉर्पोरेट इतिहास का सबसे बड़ा सार्वजनिक निर्गम IPO माना जा रहा है। गौरतलब है कि निवेश एवं लोक संपत्ति प्रबंधन विभाग दीपम ने इस साल जनवरी में बीमा company Milliman Advisors LLP India को IPO से पहले LIC के वैल्यूएशन करने के लिए नियुक्त किया था। बता दें, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वित्त वर्ष 2020-21 के बजट को पेश करते हुए LIC का IPO का ऐलान किया था, लेकिन कोरोना संकट की वजह से पिछले वित्त वर्ष में यह काम नहीं हो पाया, जिसके बाद वित्त वर्ष 2021-22 के लिए बजट भाषण में वित्त मंत्री ने कहा कि चालू वित्त वर्ष में LIC का IPO लॉन्च किया जाएगा। एक अधिकारी के हवाले से पिछले हफ्ते न्यूज एजेंसी पीटीआई बताया था कि LIC अगले कुछ हफ्ते में मर्चेंट बैंकरों की नियुक्ति के लिए बोलियां आमंत्रित करेगा। इसको लेकर संस्थागत निवेशकों के साथ बातचीत चल रही है। अधिकारी ने कहा कि हम नवंबर अंत तक नियामकीय मंजूरियां मिलने की उम्मीद है। LIC के IPO में 10% का हिस्सा पॉलिसी धारकों के लिए आरक्षित रहेगा। कोरोना काल में राजकोषीय घाटे को कम करने के लिए LIC के IPO को काफी अहम माना जा रहा है। चालू वित्त वर्ष में सरकार ने विनिवेश और निजीकरण का लक्ष्य 1.75 लाख करोड़ रुपए रखा है। भारतीय जीवन बीमा निगम LIC के IPO से जुड़ी और जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको कुछ और भी जानना है तो आप कमेंट में हमें बता सकते हैं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।